मांचपार उपस्तेत सभी नितगन, दिल्ली प्रदेश कांग्रेस के पड़ादिकारिगन, कार्यकरता सातियों, भायों, बहनों, आज हम सब के लिए एक अतिहासिक, एक पवित्र और शुब दिन हैं। एक सो पचासवी साल पहले, आज ही के दिन महात्म गांडी जी जैसे महापुरूश का भारत की दर्ती पर जनुम हुआ था। उन्होंने न केवल भारत को बार्कि पूरी दुनिया को अहिंसा और सत्य गरहा का रास्ता अपनाने की प्रेवन दी। हमें महामानव की स्मिरिती को ऐसे महामानव की स्मिरिती को बार बार नमन तरते हैं। आज जब हमारा देश और पूरी दुनिया महात्मा गांडी जी की एक सो पचास्वी जएंती मना रही है। हम सभी को इस बात पर गर्व है कि आज भारत जहां पहुचा है गांडी जी के रास्ते पर चल कर पहुचा है। गांडी जी का नाम लेना तो आसान है लेकिन उनके रास्ते पर चलना आसान नहीं है। गांडी जी का नाम लेकर भारत को उनी के रास्ते से हट कर अपने दिशा में ले जाने की कोशिश करने वाले पहले भी पहले भी तम नहीं थे। लेकिन पीछले कुछ वर्षों में तो सामदाम दंद भेग का खुला करुबार करके वे अपने आपको बहुत कखतवार समझते हैं। इस सब के बवजूद अगर भारत नहीं भखा तो इसलिए कि हमारे मुल्क की बुनियाद में कांडी जी के उसूरों की आदार शिरा है। भारत और गांडी जी एक दूसरे के पर्याय है। ये अलग बात है कि आजकर कुछ लोगों में इसे उल्टक करने की जित पकर ली है। वे चाहते हैं कि गांडी जी नहीं बर्कि अरे सैस भारत का प्रतीत बन जाए। नै ऐसे कहने वालों को साफ शब्दों में बताना चाहती हूं कि हमारे देश की मिली जुली संस्कृती, मिली जुली सब्यता और मिले जुले समाज ने गांडी जी की सर्व समदेशी व्यावस्ता के अलावा तभी कुछ सोच नहीं सकती हूं कि जो आप तो बताएं कि जो असात्य पर अधारित रर्द राजमीटी कर रहे हैं वे कैसे समझेंगे कि गांडी जी की सत्या के पुजारी थे जिनें अपनी सक्ता के लिए सब कुछ करना मन्जूर है वे कैसे समझेंगे कि गांडी जी अहिंसा के उपा सकतें जिनें लोगतंत्र में भी सारे व्यक्ति सारे शक्ति खुद की मुत्ती में रखने की प्यास है वे कैसे कैसे समझेंगे कि गांडी जी के स्वराज का क्या मतलब है और जोने मौका मिलते ही अपने को सरवे सरवा बताने की इच्चा हो वे कैसे समझेंगे कि गांडी जी की निस्वार्त सेवा का मुल्या क्या होता है महात्मा गांडी चाहते थे कि भारत और उसके दाव आत्मा निर्बर हो अजावी के बाद इसी रास्ते पर चल कर कांग्रेस ने करंटिकारी परिवार्तन लाने के कदम उताए चहे नहरुजी, शास्ट्री जी हो, इंबिरा जी हो, राजीर जी हो, नर्सिमराव जी हो या तो फिर दाक्तर मन महान सिन जी हो, सभी ने नए भारत के निर्मान के लिए दिन्वात संगार्श किया और तरक्टी की नए निसाल कायम की, यही वज़े है, यही वज़े है कि हम इतनी सारी मंजिले ते हुए गांधी जी के मार्क पर चल कर कांग्रिस में जितने नहीं रोजगार के आफसर पेदे किये जितने लोग को गरीबी से मुक्ती दीलाएं, हमारे अनदातक इसानों को जितने नहीं सदन उप्लाव करें, हमारी प्यारी दिंहनों के लिए चित्नी सुिदायम हो ही युवाक और युवतियों को चिती शिक्षा की सुविदाइदी फ्रेम में समझती हूँ बेमिसाल लेकिन पीछले चार तास साल में भारत की जो हालत हो गई ही मुझे लगता है कि उसे देखकर गंदी जी की आत्मा भी दुखी होती होगी बेयात अफसूस की बात है कि आज किसांभाई बधाल की स्थिती में है हमारे युवाबे रुजगारे से जूज रहे हैं उद्योगदंदे बंध हो गए है मेरी बहनों गावतों छोड़िये बरे शहरों में भी सुरक्षित नहीं है और इन पर अत्याचार करने वाले प्रभाफशाली लोग तो अराम फर्मा रहे हैं और जिनके उपर जूल हुआ वे जेलों में डाली जा रही हैं इन दीनों अपने को भारत का भाव की अभीदाता समझने वालों से मैं बहुत बहुत ही विन अमरता के साथ कहना चाहती हूं गांडी जी नसरत के नहीं प्रेम के प्रतीक है वे तनाव के नहीं सदबाव के प्रतीक है वे निरंकुष्टा के नहीं जनतंत के प्रतीक है बाकि कोई कुछ भी दिखावा करे मगर गंदीजी के सिद्धांतों पर कंग्रेसी चली है और कंग्रेसी चलेगी इसलिए आज मैं कंग्रेस के अपने सभी भेंदायों से कहती हूं कि भारत के बुनियादी मुल्यों को बचाने के लिए हमारी संदेदानिक संस्टाओं की रक्षा करने के लिए हमारे समाजिक तानेबाने को जिन्दा रखने के लिए लोगों की अलग-अलग पहचान की आजादी बनाए रखने के लिए हमें हम सभी को एक-एक दिन गंदी जी के तहां गली-गली गाव-गाव जाना है तब तब जाकर भारत बनेगा आज हमें भारत की बुनियादी अस्मीता को, प्रचिन गरिमा को, संस्क्रीटिक परंपराओं को विविद्धता के मूल्यों को और आपसी सुहार को बचाने के लिए हर किमत चुकाने का संकल्प लेकर यहां से जाना है यह संगर्ष कितना भी कितना ही लंबा हो, कितना भी कथी हो हम इस रास्ते पर कब तक साथ-साथ चलेंगे जब तक कम्याब नहीं हो जाते है और मैं आपको विश्वास्ती लाती हूँ कि अगर संकल्प मजबूत हो तो मांजिल कभी धूर नहीं होती तो इनी शब्डों के साथ आप सब के साथ राष्ट्र पिता महात्मा गांडी जी के प्रती अपना सम्मन व्यक्त करती हो और इस अफसर पर शामिल होने के लिए आप सब को बिश से बहुत बहुत तन्यवाद धन्यवाद जै तिल